इतिहास की पुस्तक दूसरा भाग अध्याय पंद रहा। तब परमेश्वर का आत्मा ओदेद के पुत्र अजरियाह में समा गया और आसा से भेट करने निकला और उससे कहा हे आसा और हे सारे यहुदा और बिन्यमेनी मेरी सुनो जब तक तुम यहवा के संग रहोगे तब तक वह तुम्हारे संग रहेगा और यदि तुम उसकी खोज में लगे रहो तब तो वह तुमसे मिला करेगा परंतु यदि तुम उसको त्याग दोगे तो वह भी तुमको त्याग देगा बहुत दिन इस्रायल बिना सत्य परमेश्वर के और बिना सिखाने वाले याजक के और बिना विवस्ता के रहा परंतु जब जब वे संकट में पढ़कर इस्राइल के परमिश्वर यहवा की ओर फिरे और उसको ढूंडा, तब-तब वहां उनको मिला. उस समय न तो जाने वाले को कुछ शांती होती थी और न आने वाले को, बरन सारे देश के सब निवासियों में बड़ा ही कोला हल था, और जाती-जाती से और नगर-नगर से चूर किये जाते थे, क्योंकि परमिश्वर नाना प्रकार का कष्ट दे कर उन्हें घबरा देता था. परंतु, तुम लोग हियाओ बांधो, और तुम्हारे हाथ ढिले न पड़े, क्योंकि तुम्हारे काम का बदला मिलेगा. जब आसा ने ये वचन और ओदेद नभी की नबुवत सुनी, तब उसने हियाओ बांध कर यहुदा और बिन्यामिन के सारे देश में से और उन नगरों में से भी जो उसने एपरता के पहाड़ी में ले लिये थे, सब घिलोनी वस्तुए दूर की. और यहुदा की जो वेदी यहुदा के ओसारे के सामने थी, उसको नए सीरे से बनाया. और उसने सारे यहुदा और बिन्यामिन को और एपरेम, मनश्य और शिमोन में से जो लोग उसके संग रहते थे, उनको इकटा किया. क्योंकि वे यह देखकर कि उसका परमेशुवर यहुदा उसके संग रहता है, इस्राल में से उसके पास बहुत से चले आये थे. आसा के राज्य के पंध्रवे वर्ष के तीसरे महने में वे यरुशले में इकटे हुए, और उसी समय उन्होंने उस लूट में से जो वे ले आये थे, साथ सो बैल और साथ हजार भेडबकरिया, यहुदा को बली करके चड़ाई. और उन्होंने वाचा बांधी कि हम अपने पूरे मन और सारे जीव से अपने पुरोजों के परमेशवर यहुदा की खोज करेंगे, और क्या बड़ा, क्या छोटा, क्या स्त्री, क्या पूरुश, जो कोई इसरायल के परमेशवर यहुदा की खोज न करे, वह मार डाला और उन्होंने जैजेकार के साथ तुरहिया और नरसिंगे बजाते हुए उचे शब्द से यहवा की शपत खाई, और यह शपत खाकर सब यहुदी आनंदित हुए, क्योंकि उन्होंने अपने सारे मन से शपत खाई, और बड़ी अभिलाशा से उसको धूंडा, और वह उनको म और यहवा ने चारो ओर से उन्हें विश्राम दिया, बरन आसा राजा की माता, माका, जिसने अशरा के पास रखने के लिए एक घिनोनी मूरद बनाए, उसको उसने राजमाता के पज से उतार दिया, और आसा ने उसकी मूरद काटकर पीस डाली, और किद्रो नाले में फू और उसने जो सोनाचांदी और पात्र उसके पिताने अरपन किये थे, और जो उसने आप अरपन किये थे, उनको परमेशर के भवन में पहुचा दिया, और आसा के राज्य के पैटिसवे वर्षत तक फिर लढ़ाई न हुई.